नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों जैसा कि आप लोग को मालूम है कि हरितालिका तीज व्रत आने ही वाला है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखकर शिव पार्वती की पूजा करती है। हरितालिका तीज व्रत में भी करवा चौथ की तरह सूर्योदय से पूर्व उठकर सरगी खाई जाती है और पूरे दिन निर्जला व्रत रखा जाता है अगले दिन सूर्योदय तक। आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे हरितालिका तीज व्रत में बारह काम की बातें जो कि सभी को जानना जरूरी है, सुहागिन महिलाओं को भी, कुंवारी कन्याओं को भी, जो पहला बार व्रत कर रही हैं उनके लिए भी। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। सबसे पहले मैं बता दूँ, तीज व्रत के एक दिन पहले नहाए खाए की विधि अपनाई जाती है। नहाए खाए के दिन व्रती को बिना प्याज और लहसुन का खाना खाना होता है। इस दिन ना ही बैगन खाना है, ना ही मसूर की दाल खाना है, ना मांस मदिरा का सेवन करना है। शुद्ध सात्विक भोजन नहाए खाए के दिन आपको करना है। विशेषतर खाने में लौकी और चने की दाल बनाई जाती है और चावल बनाया जाता है। वहीं मैं बता दूं कि व्रत खोलने वाले दिन जिस दिन पारण किया जाता है वो उस दिन ककड़ी और हलवे खाकर व्रत का पारण किया जाता है और उसके बाद कढ़ी और चावल खाने की परंपरा है बहुत से जगहों पर। और मैं बता दूं कि व्रत के दौरान पूरी तरह से ब्रह्मचर्य का पालन आप लोगों को करना है। हरितालिका तीज व्रत करने पर इसे छोड़ा नहीं जाता है। एक बार अगर आपने शुरू कर दिया तो प्रत्येक वर्ष इस व्रत को विधि विधान से आपको करना चाहिए। अगर किसी कारणवश आप व्रत करने में सक्षम नहीं हैं तो आप अपने पति से या घर के किसी बड़े बुजुर्ग से आप ये व्रत करवा सकती हैं। हरितालिका तीज व्रत के दिन रात्रि जागरण का विशेष महत्व है। रात भर, पूरी रात भर भजन कीर्तन करते रहना चाहिए। हरितालिका तीज पर माता पार्वती और भगवान शंकर की विधि विधान से पूजा की जाती है और अपने हाथों से मिट्टी या बालू या रेत बालू या रेत से ये प्रतिमा बनाई जाती है। हरितालिका तीज व्रत की पूजा प्रदोष काल में ही करनी चाहिए। सूर्यास्त के बाद के तीन मुहूर्त को प्रदोष काल कहा जाता है। यह दिन और रात के मिलन का समय होता है। पूजा से पहले व्रती को चाहिए सोलह श्रृंगार करना। सोलह श्रृंगार का बहुत अधिक महत्व है हरितालिका तीज व्रत में। साथ ही साथ पूजा स्थल को फूलों से सजाकर एक चौकी रखी जाती है और चौकी पर केले के पत्ते रखकर भगवान शंकर, माता पार्वती और भगवान गणेश की जो आपने प्रतिमा बनाई है उनको स्थापित किया जाता है।
इसके बाद देवताओं का आह्वान करते हुए भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश का विधि विधान पूजन करना चाहिए। सुहाग की पिटारी में सुहाग की सारी वस्तु रखकर माता पार्वती को चढ़ाना इस व्रत की मुख्य परंपरा है। इसमें शिव जी को धोती और अंगोछा चढ़ाया जाता है विशेष रूप से। यह सुहाग सामग्री सास के चरण स्पर्श करने के बाद ब्राह्मणी या ब्राह्मण को दान देना चाहिए। इस प्रकार पूजन के बाद कथा सुननी चाहिए, आरती करनी चाहिए और रात्रि जागरण करनी चाहिए। अगले दिन प्रातःकाल उठकर आरती के बाद माता पार्वती को सिंदूर चढ़ाएं एवं सुहाग लिया जाता है। वह कप वह ककड़ी या हलवे का भोग लगाकर व्रत को खोला जाता है। मान्यता है कि इस व्रत को रखने और विधि विधान से पूजा करने से दाम्पत्य जीवन सुखमय होता है और पति पत्नी के बीच अनबन दूर होती है। इसलिए इसलिए जब भी आप हरितालिका तीज का व्रत करती हैं तो उसके पहले नियम जानना बहुत ज़रूरी होता है, वरना आपको व्रत का पूरा फल नहीं मिल पाता है। अगर आप व्रत का पूर्ण फल प्राप्त करनी चाहती हैं तो सारा नियम आपको मानने होंगे। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।